जय हिंद दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप BEG Centre Roorkee में भर्ती देखने जा रहे हो तो दोस्तों अगर आप भर्ती में जाओगे तो सेंटर के सामने वहाँ पर दो तीन बोर्ड होते हैं और दोस्तों उन बोर्डों पर लिखा है कि अगर आप सोल्जर ट्रेडमैन की वैकेंसी देख रहे हैं तो आप कौन-कौन सी कैटेगरी में देख सकते हैं। आज मैं आपको इसकी पूरी जानकारी बताने वाला हूं और सेंटर से दो तीन चार्ट निकले हैं उनको भी आपको दिखाने वाला हूं। तो आपसे रिक्वेस्ट है, सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो भाई प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पर आपका रेड बटन है उसे प्रेस कर देना। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर आपका रेड बटन होगा भाइयों, उसे प्रेस करके और बेल के आइकन को ऑल पर सेट कर देना। इससे होगा क्या, हम कोई भी वीडियो Relation Bharti की डालेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में पहुँच जाएगा, जिससे आप उस वीडियो को देख सकते हो, मिस नहीं कर सकते हो। दोस्तों जैसा कि अगर आप बीजी सेंटर में भर्ती के लिए जा रहे हो तो सबसे पहले दोस्तों आपको एक ये चार्ट दिखेगा और भाइयों दूसरा चार्ट ये है, अगर आप हमारी स्क्रीन पर देख रहे हैं इस प्रकार से यहाँ पर बताया गया कि अगर आप कौन सी जो सोल्जर जीडी की भर्ती देखोगे तो क्या आपकी उम्र होनी चाहिए, कितने साल तक होनी चाहिए, कौन-कौन सी कैटेगरी वाइज आपको कब जाना है, अगर आप उत्तर प्रदेश से हैं तो आपको कब जाना है, पंजाब से हैं तो आपको कब जाना है। तो इस प्रकार से इसमें बताया गया है, इसमें डेट बताई, बताई है यहाँ पर, तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों सबसे पहले अगर आप BEG Centre Roorkee जा रहे हैं तो यहाँ पर बताया गया है कि अगर आप सोल्जर जीडी, टेक्निकल, ट्रेडमैन या Clerk की भर्ती देख रहे हैं तो यहाँ पर आपकी एज लिमिट दी हुई है, यानी कि क्या-क्या एज लिमिट होनी चाहिए, ठीक है। और दोस्तों जो आपकी ये भर्ती है ये आपको पता है Relation Bharti है और यहाँ पर वही बच्चे जा सकते हैं जिनके पिताजी या भाई आर्मी में लगे हुए हैं और जिनके पास ओपन स्पोर्ट्समैन सर्टिफिकेट है वो भी इस भर्ती में जा सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हम बात करें, मैं आपको दूसरे पेज में दिखा देता हूँ। यहाँ पर 16 नवंबर से दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि 16 नवंबर से उत्तर प्रदेश की भर्ती है, 17 नवंबर को पंजाब की है, 18 नवंबर को हरियाणा, जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश की है, उत्तराखंड, राजस्थान, बिहार, असम, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और दिल्ली की है। और दोस्तों 20 नवंबर को कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र और बचे हुए जो भी आपके राज्य हैं उनकी है। दोस्तों आपको साढ़े चार बजे से पाँच बजे तक आपकी एंट्री चलेगी, आपको पहुंच जाना है। उसके बाद आपको यानी कि एंट्री में अंदर नहीं लेने देंगे, आपको पता होगा। और दोस्तों यहाँ पर इन्होंने बताया है कि अगर आप भर्ती के लिए जा रहे हो तो आपको कोई भी ऐसा डिवाइस लेके नहीं आना है जिससे आपकी भर्ती में कोई, ए, निषेध हो, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखोगे, मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर इन्होंने अपनी वेबसाइट भी बता दी है, W W W join Indian army dot nic in.
और जो भी आप यहाँ पर देखेंगे तो सब कुछ यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है, आप देख लेना। अब दोस्तों अब मैं आपको दिखा देता हूँ जो बीजी सेंटर का दूसरा चार्ट है जिसमें आपकी वैकेंसी बताई हुई है। दोस्तों ये है दूसरा चार्ट, इसमें लिखा है कि जो भी उम्मीदवार सोल्जर ट्रेडमैन कैटेगरी में शामिल होने में जो शामिल होने व उम्मीदवार भर्ती शामिल होने से पहले यहाँ पर जो सुनिश्चित कर ले कि जो सोल्जर ट्रेडमैन में जो कैटेगरी है कौन-कौन से ट्रेड से आप भर्ती देख सकते हैं, जिस जिस जिसका यहाँ पर विवरण किया हुआ है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो दोस्तों आपकी जो ट्रेडमैन में भर्ती निकली हुई है यहाँ पर सब कुछ दिया हुआ है, मैं दिखा देता हूँ। म्यूजिशियन की एक वैकेंसी है, शेफ की पाँच वैकेंसी है, यानी कि मेस कीपर की एक है। तो इस प्रकार से जो भी आपकी वैकेंसी यहाँ पर दी हुई है, टेलर की तीन है, हाउस कीपर की भी यहाँ पर तीन है और वॉशरमैन की पाँच है, ड्रेसर की तीन है। तो आपकी क्या है कि काफ़ी सेंटरों में यहाँ पर जो आपकी ट्रेडमैन की वैकेंसी साफ तौर पर बता दी गई है कि कौन-कौन सी जो सेंटर में ट्रेडमैन की कितनी वैकेंसी है। तो दोस्तों अब, अब क्या है कि अदर सेंटर का चांस ट्रेडमैन में बहुत कम है, तो इसलिए दोस्तों ये साफ तौर पर बता देते हैं कि इतनी वैकेंसी है, आप अदर के हो तो भर्ती प्लीज़ ना देखें, क्योंकि अदर के बच्चों का यहाँ पर बहुत कम चांस होता है ट्रेडमैन में। दोस्तों ये जानकारी निकल के आ रही है जो आप हमारी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये दो तीन चार्ट हैं जो कि आपको मैंने दिखा दिए हैं। इस प्रकार से BEG Centre Roorkee में जो आपकी भर्ती है होने वाली है। तो दोस्तों अगर आप कोई भी जानकारी निकलेगी तो हमारे चैनल पर आ जाएगी। तो आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, रेड बटन है उसे ज़रूर प्रेस कर देना। आपको पता है हम अच्छे कंटेंट के साथ Relation Bharti डालते हैं और आपका कोई भी डाउट हो तो हमें कॉल कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।